मानेसर लैंड मामले में पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत अन्य आरोपी पंचकुला के विशेष सीबीआई अदालत में पेश हुए। इस मामले में पंचकुला की विशेष सीबीआई अदालत में आज क्या कार्रवाई हुई, इस बारे में एडवोकेट मुकेश कुमार से खास बातचीत की मेरे सहयोगी अनिल कुमार ने।
मानेसर लैंड मामले में पंचकुला की सीबीआई अदालत में आज सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान क्या हुआ, इस समय मेरे साथ हैं एडवोकेट मुकेश कुमार, इनसे जानते हैं। जी मुकेश जी।
मानेसर जमीन अधिग्रहण मामले में सीबीआई कोर्ट में आज सभी आरोपियों की पेशी थी, जिसमें सीबीआई कोर्ट में आरोपियों को चार्जशीट की कॉपी सप्लाई की जानी थी, जो आज चार्जशीट की कॉपी आरोपियों को सप्लाई नहीं की गई और आगामी पेशी 18 जनवरी के लिए तय की गई है।
मुकेश जी, आज अदालत में कौन कौन से आरोपी पेश हुए?
आज माननीय अदालत में श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, तत्कालीन मुख्यमंत्री व कई अन्य आरोपीगण फिजिकली पेश हुए और कई अन्य आरोपी जो फिजिकली अपीयर नहीं हो सकते थे वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए माननीय अदालत में पेश हुए।
मुकेश जी, ये पूरा मामला क्या है?
मानेसर के अंदर एक जमीन अधिग्रहण तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समय में की गई थी, जो सीबीआई के एलिगेशन के मुताबिक वो अधिग्रहण के अंदर कुछ त्रुटियां पाई गई थी, जिसके बाद ये एक सीबीआई ने केस दर्ज किया था।
मुकेश जी, अब अगली तारीख कब निर्धारित की गई है?
अब अगली तारीख 18 जनवरी को निर्धारित की गई।
ये थे मेरे साथ एडवोकेट मुकेश कुमार। इन्होंने कहा है कि मानेसर लैंड मामले में आज पंचकुला की सीबीआई अदालत में सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत अन्य आरोपी पेश हुए हैं। वहीं उन्होंने बताया कि अब इस मामले में अगली सुनवाई 18 जनवरी को होगी। अनिल कुमार, TOTAL NEWS, Chandigarh.